Hello guys, welcome back to my channel. आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। आज का टॉपिक है SHORT CIRCUIT एंड OVERLOAD. आइए चलिए शुरू करते हैं। SHORT CIRCUIT, it occurs in the system when the live wire and neutral wire comes in contact with each other. यानी हमारे सिस्टम में जो लाइव वायर होते हैं, जैसे इसको हम फेज वायर करते हैं और न्यूट्रल वायर कहते हैं, जब वो जब वो जो है एक दूसरे के कांटेक्ट में आ जाएं, जिस चीज़ को मैं दिखाने के लिए मैंने मल्टीमीटर लिया हुआ है। देखिए, यह है मल्टीमीटर का फेज वायर यानी लाइव वायर और यह है यह है न्यूट्रल वायर। जब मैं इस दोनों को कांटेक्ट में लाऊंगा तो मल्टीमीटर में एक बीप की साउंड सुनाई देगी। देखिए, जब मैं एक दूसरे को, जब मैं ये फेज और न्यूट्रल वायर को एक दूसरे के कांटेक्ट में ला रहा हूँ, देखिए एक बीप की साउंड आप लोगों को सुनाई दे रही होगी। यही कंडीशन जो है SHORT CIRCUIT की कंडीशन है। और इसमें आगे क्या कर रहा है, इट अकर्स, दूसरा डिफिनीशन है इसका कि when the metal wires comes in contact with each other because of insulation failure. जैसे कि मान लीजिए ये एक वायर है और एक ये भी एक वायर है, ठीक ना। अब मान लीजिए कि इसका इंसुलेशन खराब हो जाता है, जैसे कि मान लीजिए इंसुलेशन खराब होगा तो ये क्या बोलते हैं, इंसुलेशन, इंसुलेशन के अंदर क्या होता है, इंसुलेशन के अंदर कंडक्टर होता है। तो इसका कंडक्टर और इसका कंडक्टर अगर एक दूसरे से अगर कांटेक्ट में आ जाएंगे तो भी SHORT CIRCUIT होगा। जैसे देखिए मल्टीमीटर तो भी बीप का साउंड मारेगा। ये केस कब होता है, जब हमारा इंसुलेशन फेलियर होता है। SHORT CIRCUIT की कंडीशन में क्या होता है कि ज, जब SHORT CIRCUIT की कंडीशन में हमारा रेजिस्टेंस जीरो होता है। देखिए ये भी मेटल है और ये भी मेटल है, दोनों कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी हैं, तो जाहिर से बात है इनका रेजिस्टेंस तो एकदम जीरो होगा ही, इनका रेजिस्टेंस तो एकदम जीरो होगा ही होगा, सीधे सी बात है। जब SHORT CIRCUIT का कंडीशन होगा, क्योंकि इनके बीच में कोई रेजिस्टेंस नहीं है, जिसके कारण क्या होगा, हमारा जो इक्वेशन होता है V equal to I R, जब हमारा रेजिस्टेंस जीरो हो जाएगा तो वोल्टेज हमारा जीरो, और SHORT CIRCUIT के कंडीशन में जब हमारा रेजिस्टेंस जीरो होता है तो हमारी करंट जो है वो इन्फिनाइट यानी बहुत ज़्यादा हो जाती है। SHORT CIRCUIT कंडीशन में जो होता है रेजिस्टेंस जो होता है वो एकदम जीरो के बराबर हो जाता है और इसमें जो है हैवी करंट एकदम फ्लो होने लगती है, जिसके कारण हमारा जो भी सिस्टम है वो उसके डैमेज होने का खतरा बना रहता है। मैं आपको मल्टीमीटर के द्वारा आपको दिखाऊँगा कि SHORT CIRCUIT कंडीशन में वोल्टेज कैसे ज़ीरो होता है। देखिए आप सभी लोग, मैंने इसको जो है फ़ेज़ और न्यूट्रल वायर के जो मल्टीमीटर का है, मैंने उसको देखिए शॉर्ट किया हुआ है। और देखिए मैंने जो है डीसी वोल्टेज और मैंने देखिए वोल्टेज देखिए मैं मेजर कर रहा हूँ, एकदम ज़ीरो आ रहा है। और देखिए मैथमेटिकल इक्वेशन में भी ये ज़ीरो है, लेकिन करंट की वैल्यू इन्फिनिटी है, इतनी हाई वैल्यू तो ये अमीटर मेजर नहीं कर सकता, इसलिए मेरा ये दिखा पाना तो संभव नहीं है। उम्मीद करता हूँ आपको SHORT CIRCUIT तो समझ में आया ही होगा। चलिए हम आगे देखते हैं OVERLOAD क्या होता है। OVERLOAD, OVERLOAD means that load greater than the desired value have been imposed on the system. जैसे हमारा कोई सिस्टम है, जैसे कि मान लीजिए कि इन्वर्टर है, उसकी रेटिंग है inverter has a rating of 400 watts and if the load of 800 watts is connected. मान लीजिए हमारा इन्वर्टर 400 वाट का है और हम उससे से जो है 800 वाट का लोड कनेक्ट करेंगे, तो जाहिर सी बात है कि हमारा इन्वर्टर जो है OVERLOAD हो जाएगा। जैसे कि मान लीजिए कि हमारी जो है कोई भी सामान उठाने की जो कैपेसिटी है वो 40 किलो है और हम जो है और हमें जो है उस हमें जो है 50 किलो का सामान दे दिया जाए उठाने उठाने को, तो जाहिर सी बात है ज़्यादा जाहिर सी बात है वो हमारे लिए क्या हो जाएगा, OVERLOAD. इसी तरह सिस्टम होता है। जैसे जब हम 800 वाट का लोड कनेक्ट करेंगे और हमारे इन्वर्टर की कैपेसिटी है चार सौ वाट, उसी तरह जब हम जो है 50 किलो का वजन जब हम उठाएँगे तो हमें क्या होगा, ज़्यादा एफर्ट लगानी पड़ेगी, हमको बहुत ज़्यादा औकात से ज़्यादा वर्क करना पड़ेगा, हो सकता है हमारी हड्डी भी टूट जाए। तो इसी तरह इन्वर्टर में भी क्या होगा, जब हम उसमें जो है ज़्यादा लोड कनेक्ट करेंगे तो जो भी हमारा इक्विपमेंट है वो जो है ज़्यादा करंट खींचेगा, ज़्यादा करंट खींचेगा, जाहिर सी बात है लोड ज़्यादा है तो करंट भी ज़्यादा खींचेगा, जिससे हमारा कॉपर लॉस भी ज़्यादा होगा, जिसके कारण हमारा जो इक्विपमेंट है, जैसे मान लीजिए इन्वर्टर है, उसके इन्वर्टर है तो ज़्यादा करंट खींचने की वजह से, ज़्यादा लॉस होने की वजह से, क्योंकि ज़्यादा कॉपर लॉस होने से क्या होता है, ज़्यादा कॉपर लॉस होने से गर्मी पैदा होगी, जाहिर सी बात है हीट ज़्यादा उत्पन्न होगा, जिसके कारण हमारे लोड के, जिसके कारण हमारे जो भी इक्विपमेंट है उनके डैमेज होने का खतरा होता है। इसी को OVERLOAD कंडीशन कहते हैं। देखिए लिखे भी हैं, the OVERLOAD condition damage the equipment. आशा करता हूँ आप सभी को SHORT CIRCUIT और OVERLOAD समझ में आया होगा। तो प्लीज़ आप सभी लोग चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.